नमस्कार, ओम शांति। चलिए आज हम बनाते हैं बिहार की पूड़ी, सत्तू पूड़ी रेसिपी, जिसके लिए मैंने एक कप आटा लिया है। उसमें नमक और अजवाइन डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़े थोड़े पानी डाल के आटा को गूँथ लेंगे। एक नॉर्मल डो हमें गूँथ लेना है और आटा को 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे रेस्ट पे। हमें हाफ कप सत्तू ली है, जिसमें अदरक, मिर्च, अचार, अजवाइन, मंगरेल, नींबू और कुटे हुए गोल मिर्च का पाउडर मिला के और तेल सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अचार भी मिला देंगे। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी मिला देंगे, जिससे सत्तू थोड़ा नरम हो जाए, क्योंकि ज़्यादा सूखा सत्तू भरभरा गले में फंसता है, इसलिए इसे थोड़ा पानी डाल के हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आटा भी सेट हो गया है। अब इसे एक लोई लेंगे और कटोरी के शेप में इसको गोल करेंगे और उसके अंदर सत्तू का स्टफिंग डालेंगे और चारों तरफ से इसको घुमाते हुए ऊपर की ओर ले जाएंगे और दबा देंगे। इस तरह से हमें सारी अपनी लोइयों को स्टफिंग भर के तैयार कर लेना है। आप देख सकते हैं इस तरह से मैं एक ही बार में सारे अपने जितने भी स्टफिंग वाली मुझे पराठे, लिट्टी, दाल पूड़ी जो भी बनाने होते एक बार में मैं तैयार कर लेती हूँ, ताकि मुझे फ्राई करने में, उसको तलने में आसानी हो। अब देख सकते हैं मैंने इसी तरह से सारे एक एक अपनी लोइयों को तैयार कर लिया है। अब इसको हल्के हाथों से दबा देंगे और इस तरह से हल्के हाथों से हमें इसको बेल लेना है। अगर हम दबा के इसको प्रेशर दे के बेलेंगे तो फट जाएगी और तेल भी ख़राब हो जाएगा और पूड़ियाँ चिपचिपी हो जाएंगी। इस तरह से हमें हल्के हाथों से बेलना है। एक बार मैं सारी पूड़ियों को बेल ली हूँ। तेल भी इधर मैं गरम कर चुकी हूँ। अब उसमें मैं साइड से तेल में डाल रही हूँ, जिससे हाथ पे छींटा तेल का ना आए। अब देख सकते हैं पूड़ियाँ कितनी खिली खिली फूली फूली बन रही हैं। इस तरह से एक एक पूड़ियाँ मैंने तैयार कर ली। अब देख सकते हैं ये बिहार की बहुत ही फेमस sattu ki recipe है। यहाँ मैं आँच को मीडियम रखी हूँ। बिहार में सत्तू की अनेक डिश बनती है, ये बहुत ही सबको पसंद आती है बिहार में। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। इस तरह से मैंने अपने सारी पूड़ियों को तैयार कर लिया। आप इसे कोई ग्रेवी वाली सब्जी, चटनी, अचार के संग भी सर्व कर सकते हैं।